तो दोस्तों आपको यूटूब पर ऐसी बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी जिसमें ये बताया जाएगा कि फ्यूस की वज़े से सौरब भाई का ब्लॉग वाइरल हुआ या फिर वो डेली ब्लॉगिंग करते हैं इसलिए उनका ब्लॉग वाइरल हुआ लेकिन आज की इस वीडियो में ऐसे मैं तीन सिक्रेट के बारे में बताने वाला हूँ जिससे आपको पता लग जाएगा कि सौरब जोसी ब्लॉग चैनल जो है वो किस वज़े से वाइरल हुआ है और अगर आप भी अपने ब्लॉगिंग चैनल को वाइरल करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट एंड तक देखना और अगर आपने इस चैनल पर पहली बार विजिट किया तो चैनल को सस्क्राइब करके साथ में बल आइकन जरूर प्रेस कर लेना तो कि हम आगे भी ऐ जिरुएन बिलेन या फिर कमेडियन यह सारे कारेक्टर देखने को नहीं मिलेंगे तो साइद आप उस मूवी को नहीं देखेंगे इसी तरीके से जो सौरब जोसी ब्लॉग चैनल है इसमें बहुत सारे कारेक्टर है और यांपल मम्मी पापा रियो साहिल सौरब जोसी और दोस्तो यह सारे कारेक्टर एक पीडियो में रहते हैं जिसकी वज़े से बच्चे बुठे जवान सारे लोगते हैं और इसी वज़े से इनकी वीडियो पे ज्यादा विव जाता है और सकसेज होने की राज भी एई है क्योंकि दोस्तो हर एक viewer इनकी family के साथ अपने आपको relate करने लगता है और इसी वज़े से इनकी हर एक video में लोग interest दिखाते हैं जादा से जादा देखते हैं और इसी वज़े से इनकी हर एक video viral हो जाता जोस्तो second secret first channel मतलब सावरब जोसी आर्ट दोस्तो आप मेंसे बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे मैं आपको बता देता हूँ कि सौरब जोसी ब्लॉग से पहले एक इनका और चैनल था जिसका नाम है सौरब जोसी आठ और अभी भी है दोस्तो इनोंने सबसे पहले वही यूटूब चैनल ओपन किया था और उसमें के अच्छे खासे सस्क्राइबर थे व्यूज भी अच्छे खासे ही आ रहे थे इस वज़े से इनोंने एक और चैनल खोला जिसका नाम रखा सौरब जोसी ब्लॉग दोस्तो अगर आप ऐसे ही रेंडेमली अपने ब्लॉग चैनलर पर डेली ब्लॉग डाल रहें तो सायद आपको इतनी जल्दी सक्सेज नहीं मिलेगी जितनी जल्दी इनको मिली है जोस्तो इनका एक पहले से चैनल था और जैसे इनोंने दूसरा चैनल ओपन किया जो इनकी पहले की ओडियांस थी वो दूसरे चैनल पर कनवर्ट हो गई और इस वज़े से इनको ज़्यादा महनत भी नहीं करनी पड़ी मैं आपको बता देता हूं इन्होंने साइट 20 वीडियो अप्लोड किये थे और 100 के सस्क्राइबर इन्होंने गेन कर लिये थे तो आप सोच सकते हैं कि अगर आप ऐसे ही रेंडमली कोई वीडियो अप्लोड करने अपनी ब्लॉग चैनल पर तो आपको कौन देखने वाला है क्योंकि इनके पास पहले से ओडियंस थी और वो लोग ये जानना चाहते थे अगर ये 2-4 गंटा अपने आर्ट में बिजी रहते हैं तो बाकी के टाइम में ये क्या करते हैं और इसी वज़े से जब इन्होंने ब्लॉग चैनल ओपन किया तो इनकी पहले की ओडियंस यहां पहाड़ों पर या फिर कुछ ना कुछ खरीते रहना लाइक बाइक कार होम या फिर प्यूस की साइकिल ऐसी बहुत सारी चीजे जो नई नई दिखाने की कोशिस करते हैं अपने चैनल पर और इसी वज़े से जो इनकी ओडियंस है वो इनके चैनल पर इस्टे है क्योंकि उ यही वज़ा है जिसके कारण यह अपने चैनल को ज्यादा से ज्यादा गुरू कर पाएं तो यह रहे तीन सेक्रेट जिसकी वज़े से सौरब जोसी ब्लॉग चनल बहुत ही तेजी से गुरू हो रहा है और आज की डेट में सेबन मिलियन से ज्यादा इनके सस्क्राइबर है और आई होब 10 मिलियन बहुत है जल्दी कंप्लीट हो जाएंगे दोस्तों आपको क्या लगता है कि किस वज़े से सौरब जोसी ब्लॉग चनल इतनी तेजी से गुरू हो रहा है नीचे कॉमेंट में जरू बताना और आपको कौन सा पॉइंट पसंद आया या फिर कौन सा प जीट किये तो चनल को सुस्क्राइब करके साथ में बिल आइकन भी प्रिस कर लेना क्योंकि हम आगे वी ऐसे नौलेजबल वीडियो लाते रहेंगे तो दोस्तों तब तक लिए चलते हैं ठाटा झाल